yoga के माइने क्या? यह बहुत से लोग जो आपने किसी नहे कहा ना, कि हमारे Muslim भाई लोग उसमें कुछ objection कर रहे हैं, कि क्योंकि वो किस लिए कर रहे हैं, कि उनको yoga के माइने क्या है, वो नहीं समझ में आ रहा है, और ना किसी ने समझाया. आज मैं इस कारक्रम के माद्यम से ये कारक्रम लगभग दो करोड लोग देखते हैं बारत वर्ष में और विदेशों में सब जगे मिला के दो धाई करोड लोग देखते हैं इस कारक्रम के माद्यम से भी मैं बता रहा हूँ अपने साथियों को जो घर बैठे हुए देख रहे हैं इस कारक्रम को कि योगा का संस्कृत का माइने है to unite with yourself self के साथ you right हो जाना उसका नाम योग है और self is supreme जाये वो कोई भी धर्म हो कोई भी जाती हो वो self को supreme मानती है चाये Muslim हो चाये Christian हो Hindu हो कोई भी धर्म के लोग हो वो self को supreme मानते हैं उनका धर्म तो मानता है हम उसको practice नहीं कर पाते हैं वो अलग बात है तो यह ज़रूर आप ध्यान रखिएगा के योग का मतलब कोई धर्मिक बात नहीं है योग का केवल मतलब अर्थ है के आप अपने आप से unite हो अपने self से unite हो और ओम का जहां तक प्रेशन आता है तो ओम इस ए symbol of beginning of the society beginning of the universe and end of the universe that is what ओम means it doesn't mean के आप किसी particular धर्म की बात ओम के अंदर देख रहे हैं यह lack of knowledge है और lack of knowledge creates problem lack of knowledge creates stress in life of any kind जब आदमी को पता नहीं होता और वो प्रेशन सामने आता है तो जो किसी ने बता दिया उसकी तरफ चल पड़े एक चीज और योगा में ध्यान रखिएगा जो भी अगर आपको बताएगा जैसे आज भी हम कुछ बताएंगे आपको तो that is a minimum के इतना minimum कर लीजे आप ज़्यादा करें तो वो और अच्छा होगा तो यह कोई maximum retail price वाला दंदा नहीं है आपके जितने भी products होते हैं उसमें लिखा होता है maximum retail price is this much अपने आनन्द के लिए अपनी चीज के लिए उसके अंदर minimum है maximum नहीं है तो वो आप जो भी करना होँ आप अपने चीज में कर सकते हैं और इसके साथ मैं बलाना चाहूंगा भागयश्री को भागयश्री is here with us today to show us some of the simple techniques which will be helpful God bless इसमें कुछ चीजें मैं जो practice खुद करता हूँ वो ही मैं आज बताऊना चाहरा हूँ आप से कोई और इसके लावा नहीं कर रहा चाहरा हूँ एक तो सुबह उठके श्नान करके नाश्ता करने से पहले नाश्ता करने के बाद वो नहीं कर सकें तो गाड़ी में बैठके गाड़ी में जाते हूं तब दस मिनिट अनुलोम विलोम जरूर कीजिए कितने लोगों को मालूम यह अनुलोम विलोम तो दस मिनिट अननोम विलोम करेंगे तो आपको दिमाग के अंदर स्ट्रेस कभी भी नहीं आएगा और जो नहीं जानते हैं भागिश्री आप भी बताईए मैं भी आपको करके बता रहा हूँ कि ये देखिए ये उंगली और इससे एक एक नाग को इदर से बंद कर रही है अंगूठे से और ये तरजनी उंगली से जब इसको छोड़ें तो इसको ले लीजे तो एक दो पांच करके शुरू करते हैं देखिए इससे इससे सांस अंदर लिया यहीं से शुरू करिए हमेशा लेफ्ट नोस्टल से शुरू करिए और रोकना भी लेफ्ट नोस्टल पर है इससे सांस अंदर लेंगे राइट से चोड़ेंगे फिर ये बंद रहना चाहिए ये लेफ्ट वालन आग और इसको फिर वापिस सांस अंदर लीजिए राइट नोस्टल से इसको बंद करिए और दूसरे से फिर यहाँ छोड़िए ज़र करिए देखें लेफ्ट नोस्टल ओपन टेक दी ब्रेथ इन होल्ड इट खेविपट वजग भंद लीजिए व कम मि रसेgend Wash ब्रेथ वुहाँल आग लीजिए नोस्ट इन की व्तहर कर रेफ्टम्नार्ट वुहाँथ य και लोस्टम्नार्ट अग्छै इन अल्गकर डॉस्टबश्ज अग्जेल फॉम दी लेफ्ट वान। तो कोई डरिये मत, गाड़े में बैठें, आप दफ्तर जा रहे हैं, रास्ते में कर लीजे। और इसके बाद पांच मिनिट भ्रामरी प्रानायां। ब्रामरी प्रानायां। ये किसलिए ये तो पहले जो आपको बताया है, अनलोम विलोम, इससे आपको स्ट्रेस कतम होगा, आपका दिमाग फ्रेश होगा, आप पंदरा दिन अगर रेगुलर करेंगे, तो आप देखेंगे आपकी लाइफ अपलिफ्ट होगे। किसी भाई ने पूछा ना कि आप इतने यंग क्यों लगते हैं। भाई आप 65 साल में होने जा रहा हूँ, 64-65 साल का होगा। लेकिन इसलिए है कि स्ट्रेस नहीं है। जो भी स्ट्रेस आता है तो उसके अंदर भी सम्टा बनाये रखते हैं। और जब कोई बहुत अच्छा आता है तो उसके लिए भी उसमें भी बहुत एक्साइटनी होते हैं। तो समता बनी रहती, समता बनी रहेगी तो आप अच्छे स्वस्थ रहेंगे, तो ध्रामरी प्रानायाम में क्या करेंगे भागिशरी बताएगी, एक आप अपने कान के उपर दोनों उंगली बंद करिए, और थोड़ा आँख पे रख लीजे, सास को इन्हेल करिए, पूरा अंदर लीजे, और फिर यहां गले से छोड़िए उसको, इस जगे से, आवाज आपके मुझे से निकलेगी जैसे के भावरा एक उं कर रहा है, देखिए एक बार फिर, यह दोनों अंगूठों से आप कान के उपर रख लीजे, यह निकाल रही है, सास बहाद। इस से क्या होगा, कभी आपने रात को देर से खाना काया, कोई लेट उठे, कुछ भी होगा जो रात को आपको जो कई बार ऑक्सिजन दिमाग को ठीक फ्रेश नहीं मिलती है, क्योंकि यहां पर यह वाल होता है, वो बंद हो जाता है, तो आपको फिर खुराटे आने लगें, खुराटे इसलिए आते हैं कि आउक्सिजन पूरी ब्रेइन को नहीं मिल रही, फिर नीद अच्छी नहीं होगी, सुबह ठीक से नहीं उठेंगे, तो यह भ्रामरी प्रानायाम उसके अंदर हेल्प करेगा, और इसके बाद आपको पांच-छे आसन हम बताएंगे, जो आप ओफिस में किसी समय भी आपको ठकावट मसूस हुई, किसी दिन आप किसी कारण से थोड़ा सा अच्छा मसूस नहीं कर रहे हैं, किसी भी समय उठके यह कर ली,